Madhypradesh में लगातार कोरोना वायरस का संक्रमण बढ़ता जा रहा है। प्रदेश में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या उन्नीस हजार के पार हो गई है, लेकिन लोगों में कोरोना के प्रति जागरूकता नहीं है। बाजारों में खासी भीड़ देखी जा रही है, तो वहीं लोग ना तो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं और ना ही मास्क लगा रहे हैं। जब BansalNews रिपोर्टर वासु चौरे मौके पर पहुंचे तो कैमरा देखकर बिना मास्क के घूम रहे लोग छुपते नजर आए। वहीं कुछ लोगों ने मास्क न पहनने पर अपनी गलती भी स्वीकारी। मौके का जायजा लिया हमारे संवाददाता वासु चौरे ने।
Madhypradesh में लगातार कोरोना वायरस का संकट बढ़ता जा रहा है। अब तक उन्नीस हजार से ज्यादा पॉजिटिव केसेस सामने आ चुके हैं। अगर बीते दो दिनों की बात की जाए तो 800 से ज्यादा पॉजिटिव मामले सामने आए हैं। कई लोगों की मौत हो चुकी है। राजधानी भोपाल, इंदौर और ग्वालियर के कुछ इलाकों में लॉकडाउन भी कर दिया गया है, लेकिन इस सब के बावजूद जो कोरोना की गाइडलाइंस है उनका पालन होता नजर नहीं आ रहा। बाजारों में सोशल डिस्टेंसिंग नजर नहीं आ रही है। लोग बिना मास्क लगाए दुकानों पर बैठे हुए हैं। दुकान बिना मास्क के संचालित की जा रही हैं। वहीं जो लोग हैं वो भी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए नजर नहीं आ रहे। भोपाल का अगर बात की जाए तो जो ट्रेंड सेट हुआ है, रोजाना 80 से 100 के बीच में जो कोरोना के मामले हैं वो सामने आ रहे हैं, लेकिन इसके बाद लोग फिर भी एहतियात नहीं रख रहे हैं। तमाम सारे जो जागरूकता अभियान हैं, तमाम जो सरकारी कोशिश हैं, प्रयास हैं, उसके बावजूद भी सतर्कता नज़र नहीं आ रही, जिस सब के चलते जो कोरोना का जो संक्रमण है वो तेज़ी से पूरे Madhypradesh में बढ़ रहा है। Madhypradesh के कई ऐसे शहर हैं, चाहे ग्वालियर की बात की जाए तो एक हफ्ते के लिए वहाँ पर लॉकडाउन लगा दिया गया है। भोपाल का इब्राहिमगंज 19 जुलाई तक लॉकडाउन है। इंदौर में भी कुछ इलाकों को वहाँ की क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की जो समितियाँ हैं उनके फैसले पर लॉकडाउन करने की जो बातचीत है, जो पहल है वो सामने आ रही है, लेकिन इस सब के बावजूद लोगों को जो लापरवाही है वो देखने को मिल रही है। सर, आप मास्क तो लगाएं लेकिन आधा लगाए हुए हैं।
सॉरी सर, गलती है मेरी।
इस तरीके की जो तस्वीर है सामने नज़र आ रहे हैं। भाई साहब खड़े हुए हैं, मास्क नहीं है इनके पास। आइए बात करने की कोशिश करते हैं। सर, क्यों इतनी लापरवाही? आपको पता है 800 केस सामने आए 24 घंटे में,
मास्क लगाना ज़रूरी है। सॉरी कह सकता हूँ।
तो लोग हैं मास्क नहीं लगाए हैं। हालांकि ये मानते हैं कि मास्क लगाना ज़रूरी है, लेकिन कहीं ना कहीं लापरवाही की तस्वीरें सामने आ रही हैं, जिसको जल्द से जल्द अब लोगों को समझना होगा कि कोरोना खत्म नहीं हुआ है। लगातार जो संक्रमण के मामले हैं वो बढ़ रहे हैं। कैमरामैन कमलेश यादव के साथ BansalNews के लिए भोपाल से वासु चौरे।